श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आया हूँ। आज के वीडियो में कथा है भगवान बालकृष्ण की कि कैसे उन्हें अपने राम होने की याद आ गई। बड़ी प्यारी कथा है जिसका वर्णन श्री सूरदास जी ने किया है। एक बार माँ यशोदा बालकृष्ण को सुलाने की तैयारी कर रही थी, तब लाला से कहती है कि लाला तुझे नींद आ जाए, चल तो को मैं एक कथा सुनाती हूँ। बोले ठीक है मैया। माँ कथा सुनाना शुरू करती है कि सुनी सुत एक कथा कहूँ प्यारी, कि बेटा एक प्यारी कथा मैं कहती हूँ। अब जैसे ही ये कहा तो कृष्ण जी बड़े खुश हो गए और हुंकारे भरने लगे। माँ ने कथा सुनानी शुरू की कि बेटा एक राजा थे दशरथ। हम्म, भगवान हुंकारे भर रहे हैं। उनके चार बेटे हुए। हम्म, उनमें से सबसे बड़े राम थे। अब जैसे ही कृष्ण जी ही तो राम हैं, बोला तो बड़े खुश हो गए और मन ही मन मुस्कुराने लगे। फिर माँ कथा सुनाई जा रही है कि फिर राम जी का विवाह करवा दिया। उनकी श्रेष्ठ पत्नी थी बेटा, जिनका नाम था सीता, और ये राजा जनक की बेटी थी। अब बाल कृष्ण को कथा सुनते सुनते नींद आने लगी, आंख बंद होने लगी, पर माँ कथा सुनाई जा रही है। माँ कहती है कि अपने पिता की आज्ञा का पालन करने के लिए उन्होंने राम को राज्य का त्याग दे दिया, वनवास भेज दिया। अब राम जी के साथ उनके छोटे भाई लक्ष्मण और जानकी उनकी पत्नी साथ में गई। सब वनवासी हो गए बेटा, और वो वन में रहने लगे। एक दिन की बात है कि सीता जी ने एक सोने का मृग देखा कि आप मेरे लिए इस मृग को ला सकते हो। तब राम जी उस हिरण को लाने के लिए पीछे चले गए। काफी देर हो गई। तब जानकी जी ने लक्ष्मण जी को भी भेजा कि जाओ, मुझे लगता है कि आपके भाई के प्राण संकट में हैं। माँ कथा सुना रही और बालकृष्ण सो गए हैं। तब लक्ष्मण ने कहा कि माँ जानकी, भैया को कुछ नहीं हो सकता। लेकिन सीता जी ने थोड़ी जिद की और उनकी जिद पर लक्ष्मण जी भी चले गए। अब सीता जी अकेली हैं। उनको अकेली पाकर पीछे से रावण आया और श्री जानकी का हरण करके ले गया। और जानकी रो रही हैं, चिल्ला रही हैं, कोई मुझे इस दुष्ट से बचाए, कोई मेरी रक्षा करे। लेकिन वहां कोई भी नहीं है।
अब इतना ही सुनना था कि लाला की नींद भाग गई और तुरंत उठ बैठे और जोर से आवाज लगाई, लक्ष्मण लक्ष्मण कहाँ हो? लाओ मेरे धनुष लाओ, मेरा बाण दो, मैं इस रावण को अभी मार दूंगा। अब माँ एकदम भौचक्की रह गई, सहम गई कि हे भगवान, ये क्या हो गया मेरे लाल को। आश्चर्य में भरकर अपने लाला से पूछती है कि बेटा तुझे क्या हो गया, मैं तो तुझे कहानी सुना रही हूँ और तू उल्टा कह रहा है कि मेरे बाण लाओ लक्ष्मण, मेरा धनुष लाओ, मैं मार दूंगा। अब बालकृष्ण बड़े मीठे बोले, माँ मैं सच कह रहा हूँ, मेरा धनुष बाण लाकर मुझे दे दो, मैं अभी रावण का वध कर दूंगा। भला मेरे होते हुए सीता का हरण कौन कर सकता है। अब माँ फिर सोच में पड़ गई कि ये क्या बोले जा रहा है, उसे तो राम ने मारा है, राम त्रेता युग में हुए हैं और वो तो परमात्मा है, परब्रह्म है, तू क्यों उसे मारेगा। माँ डर गई और कहने लगी कि बेटा कन्वा, तू क्या बोले जा रहा है, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। अरे राम तो त्रेता युग में हुए थे। तब बालकृष्ण बड़ी मीठी वाणी में बोले, माँ मैं तो कुछ सच कह रहा हूँ, मैं ही राम हूँ और जो बलदाऊ भैया है ना वो लक्ष्मण है। अब माँ का माथा और खराब कि ये क्या कहे जा रहा है, लगता है मेरे लाला में ये राम की लीला बस गई है, पक्का कोई भूत प्रेत आ गया है इसमें जो खुद को राम कह रहा है और बलदाऊ भैया को लक्ष्मण कह रहा है। माँ डर गई। कहते हैं इसी बीच रोहिणी मैया आ गई और यशोदा से कहती है, अरे बहन क्या हो गया? तो यशोदा माँ कहती है कि क्या बताऊं, मैं इसको सुला रही थी और राम की कहानी सुना रही थी, सुनाते सुनाते जानकी हरण की लीला आ गई और ये कहता है कि लक्ष्मण मेरे धनुष लाओ, मेरे बाण लाओ, मैं भी रावण का वध कर दूंगा। खुद को राम समझ बैठा है ये। तब रोहिणी मैया हंसने लगी और कहती है कि बहन क्या हो गया, किसी नाटक में इसने राम का पात्र देख लिया होगा, खुद को राम समझ बैठा है, क्या पता ये राम भी हो। बोली बहन तू भी मत डरा। बोली नहीं नहीं मजाक कर रही हूँ, ये भी तो वैसा ही सांवरा है जैसे राम सांवरे थे। ऐसा कहकर रोहिणी मैया ने समझाया। इतने में कृष्ण जी को होश आया, अरे मैं क्या करने जा रहा था, आज माँ को सच्चाई पता चल जाती तो मुझे भगवान मान लेती। बालकृष्ण बोले, हाँ मैया, रावण जानकी का हरण करके ले गया, अब माँ आगे की कथा सुनाओ।
हाँ, अब यशोदा की जान में जान आई है। माँ बोली, देख कथा मैं तो को फिर सुनाऊंगी, अब जो कथा सुनाई है अभी इसी से बाहर नहीं निकल पा रही हूँ, अब तू चुपचाप सो जा, बड़ा परेशान करता है तू। जब माँ ने ऐसा कहा तो बाल कृष्ण मुस्कुरा दिए हैं और मुस्कुरा कर मानो माँ पर आज माया फेर दी है और मैया सब भूल गई और बाल कृष्ण को उठाकर अपनी छाती से लगा लिया है और छाती से लगाते ही बाल कृष्ण आज सो गए हैं। तो ये थी बाल कृष्ण की एक छोटी सी लीला जो मैं आपके सामने लेके आया। श्री सूरदास जी महाराज ने बड़ा अच्छा वर्णन इसका किया है। अगले वीडियो में भी मैं आपके लिए एक सूरदास की कथा लेके आऊँगा। अब दशहरा था और ये मुझे लीला कहीं से पढ़ने को मिली तो मैं आपके सामने लेके आया हूँ कि इस बहाने भगवान राम को भी वंदन हो जाएगा, दशहरा भी मन जाएगा और बाल कृष्ण की कथा भी हो जाएगी। ये दशहरा, ये दशहरे का त्यौहार आपके जीवन में खुशियां भर दे, बुराई पर अच्छाई की जीत हो, हम सबके जीवन से बुराई निकले। भगवान राम ने जिस तरह से असुर रावण का वध किया था, वैसे ही हमारे जीवन से आसुरी वृत्तियों को भगवान राम दूर करें। अगले वीडियो में भी मैं आपके लिए श्री सूरदास जी की कथा लेके आऊँगा कि किस तरह से राधा और कृष्ण ने साक्षात सूरदास जी को दर्शन दिए। तब तक के लिए जय जय श्री राधे।